बच्चों, आज का टॉपिक है डिफरेंशियल इक्वेशन का Exact Differential Equation. इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको समझाया था कि कोई भी डिफरेंशियल इक्वेशन डिफरेंशियल इक्वेशन कब कहलाती है और एग्जैक्ट कब होती है। तो याद करिए आप, हम उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, अगर आपने नहीं देखा हो देख लीजिएगा कि अगर कोई equation m dx plus n dy is equal to 0 के फॉर्मेट की है और वो कुछ पर्टिकुलर कंडीशंस को फॉलो करती है तो एग्जैक्ट हो सकती है। उसके लिए हमने बताया था कि आप m को partially del m upon del y कर दीजिए और n को partially del n upon del x कर दीजिए, अगर ये इक्वल आता है तो ये Exact Differential Equation होता है। ठीक है, इसका सोल्यूशन निकालने का तरीका क्या था कि हम इंटीग्रल कर देते हैं m का x के रिस्पेक्ट में और यहां पर y को कांस्टेंट लेते हैं, यानी y यहां पर क्या लिया जाएगा, जो y होगा वो कांस्टेंट होगा, और plus integral of n dy कर देते हैं। इसमें उन टर्म्स को छोड़ देते हैं जिनमें x होता है, leaving the terms containing x, leaving terms containing x, containing x, और is equal to constant लगा देते हैं। This was the method. Now here something I have written reducible to exact, मतलब कोई भी डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जैक्ट टाइप का दिखेगा तो, लेकिन एग्जैक्ट होगा नहीं, तो उसमें कुछ हम ऐसा अमेंडमेंट करेंगे कि वो एग्जैक्ट बन जाए। तो आपको एक टॉपिक, एक नाम याद होगा, इंटरमीडिएट लेवल में आपने पढ़ा होगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर। यहाँ एक वर्ड आपने पढ़ा होगा इंटीग्रेटिंग फैक्टर, अगर याद हो तो। एक ऐसा फैक्टर जिससे किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन को अगर मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो वो इंटीग्रेबल हो जाती है, यानी उसे आप सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर वही हम बात करने जा रहे हैं कि किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन जो एग्जैक्ट टाइप की होगी लेकिन एग्जैक्ट नहीं होगी, तो उसको किस इंटीग्रेटिंग फैक्टर से हम मल्टीप्लाई करके उसको हम एग्जैक्ट बनाएंगे। तो उसके लिए पहले तो आपको पहचानना पड़ेगा कि भाई कैसे उसको पहचाने, कैसे इंटीग्रेटिंग फैक्टर कौन सा लगाएं। तो उसके लिए हमने कुछ टाइप बताए हैं, हमने नहीं बताए, ये मैथमेटिक्स में है, मैं उसको वीडियो बना रहा हूं। टाइप 1, अगर कोई डिफरेंशियल इक्वेशन मान लिया लिखा हुआ है, कि if M dx plus N dy is equal to 0। कोई ऐसा डिफरेंशियल इक्वेशन दिया हुआ है और ये लिखा है is not exact, is not exact. कैसे पहचाने कि भाई एग्जैक्ट नहीं है? मतलब that is, आप कहेंगे भाई डेवर m अपान डेवर वाई, इसको डेवर भी कहते हैं, देवर नहीं, डेवर भी कहते हैं, डेल भी कहते हैं। Del m upon del y is not equal to del n upon del x या del n upon del x, ये इक्वल नहीं है, ठीक है। तो हम एक ऐसा इंटीग्रेटिंग फैक्टर खोज के लाएंगे जो इसको इंटीग्रेबल कर दे, ठीक है। उसके लिए पहचानने का तरीका ये होता है कि अगर ये इक्वल नहीं है and it is homogeneous, it is homogeneous in x y, x and y। Homogeneous का मतलब होता है हर टर्म को आप चेक कर लीजिएगा सबकी डिग्री सेम होगी, हर टर्म को आप चेक करिएगा सबकी डिग्री आपको सेम मिलेगी, वो होमोजीनियस होगा। तो अगर ऐसा है then integrating factor जो होता है ये आपको याद करना पड़ेगा, वो होता है 1 upon m x plus n y, 1 upon m x plus n y। ये होमोजीनियस अगर है वो तो ये आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर होता है। मतलब इस फैक्टर से अगर इसको मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो ये एग्जैक्ट हो जाएगी, और फिर एग्जैक्ट का जो मेथड होता है उस मेथड से इसको हम इंटीग्रेट कर सकते हैं, ठीक है। मैं एक एग्जांपल इसमें लेता हूं, इस पॉइंट को नोट कर लीजिएगा। आपको पहले दिखाना पड़ेगा एग्जैक्ट है कि नहीं है, अगर नहीं है तो देखना पड़ेगा वो होमोजीनियस है कि नहीं है। लेकिन ध्यान रखिएगा एग्जैक्ट तक पहुंचने के लिए आपको सभी जो क्रॉसिंग्स हैं वो पार करनी पड़ेंगी। क्रॉसिंग मतलब रेलवे वाली नहीं, आपको बताना पड़ेगा वेरिएबल are separable है कि नहीं है, होमोजीनियस वो वाला पहले वाला है जहां जिसमें y को vx रखते थे है कि नहीं है, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है कि नहीं है, फिर एग्जैक्ट में आएंगे, ठीक है। मैं एक एग्जाम्पल इसमें लेता हूँ, रब इसलिए कर रहा हूँ भाई बोर्ड में जगह भी तो एक लिमिटेड है। देखिए एक मैं एग्जाम्पल लेता हूं, मान लिया एक्स स्क्वायर वाई, एक एग्जाम्पल ले रहा हूं, x square y dx minus x cube plus y cube dy is equal to 0, dy is equal to 0। ये एक डिफरेंशियल इक्वेशन है, ठीक है। ये लग तो रहा है कि m dx plus n dy का फॉर्मेट है, लेकिन एग्जैक्ट है कि नहीं हमको नहीं मालूम, ठीक है। तो पहले हम कंपेयर करें, कंपेयरिंग विद M dx plus n dy is equal to 0। इसे हम कंपेयर कर लेते हैं, ठीक है। मैं जरा यहां से लिख रहा हूं जिससे कि पूरा हम यूटिलाइज कर सकें बोर्ड को। यहां पर आ रहा है, हाँ आ रहा है, यहां भी आ रहा है, आ रहा है, चलिए यहां से लिख रहे हैं, ठीक है। m यहां पर क्या है, एक्स स्क्वायर वाई, और n यहां पर क्या है, minus x cube minus y cube. अब क्या करेंगे, m को y के रेस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएट करेंगे। Now del m upon del y करते हैं, तो y एक वेरिएबल होगा और x square constant होगा, तो इसकी वैल्यू आएगी एक्स स्क्वायर, और फिर लिखेंगे del n upon del x, तो आएगा माइनस 3x square. तो आप लिखेंगे as del m upon del m y is not equal to del n upon del x, so it is not exact. ये एग्जैक्ट नहीं है, ठीक है। अब एग्जैक्ट नहीं है तो तरीका क्या होता है, इसको एग्जैक्ट पहचानना पड़ता है कि एग्जैक्ट कैसे समझे, क्या इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा। तो आप कहेंगे चूंकि आप भाई टाइप 1 बता रहे हो तो वही होगा इंटीग्रेटिंग फैक्टर। समझिएगा इसकी डिग्री क्या है, x और y और मल्टीप्लाई में इसको दोनों को एक साथ देखो और इसके पावर को ऐड करके देखो। इसकी पावर 2 है और इसकी पावर 1 है, दोनों की पावर को ऐड करेंगे तो डिग्री हो जाएगी 3, ठीक है। इसकी डिग्री हो जाएगी 3, इसकी डिग्री हो जाएगी 3, सबकी इंडिविजुअल डिग्री देख लीजिएगा। तो चूंकि ये सबकी डिग्री 3 हो गई है, so it is homogeneous differential equation. तो आप कहेंगे कि it is homogeneous differential equation, it is homogeneous differential equation. अब आप कहेंगे भाई जब होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन होता था छोटे क्लास में, छोटे बोले तो 12th class में, वहां y को vx हम मानते थे, रख दीजिए शायद आ जाए, अगर आ जाता तो अच्छी बात है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे। इंटीग्रेटिंग फैक्टर होमोजीनियस के लिए हमने क्या बताया था, 1 upon m x plus n y, यही तो बताया हमने। ये इंटीग्रेटिंग फैक्टर है, मतलब ये ऐसा फैक्टर है कि इससे अगर इसको मल्टीप्लाई कर दें तो ये डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जैक्ट बन जाती है। मतलब इंटीग्रेटिंग फैक्टर का मतलब होता है कि ऐसा फैक्टर जिससे मल्टीप्लाई करने पर कोई भी डिफरेंशियल इक्वेशन इंटीग्रेबल हो जाए। निकाल लेते हैं, is equal to 1 upon m x, और सॉरी m की वैल्यू क्या है, m की वैल्यू है एक्स स्क्वायर वाई, तो x square y into x plus n, n की वैल्यू क्या है, minus x cube minus y cube, तो माइनस लगा दो, minus x cube minus y cube, और मल्टीप्लाई वाई से करेंगे तो माइनस कॉमन ले लो, इसको ब्रैकेट कर दो, बाहर वाई लिख दो, ठीक है, अब जरा खोलिए इसको, 1 upon x cube y minus x cube y minus y power 4 then minus 1 upon y power 4, यानी ये आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर हुआ। यानी अगर मैं इससे इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई करता हूं तो ये differential equation exact differential equation का फॉर्मेट ले लेगी। ठीक है, करते हैं multiplying equation 1 by minus 1 upon y to power 4, और मल्टीप्लाई करने के बाद अगेन we check इधर the differential equation is exact or not, तो उसको फिर चेक करना पड़ेगा। ठीक है, अब इसको मल्टीप्लाई कर दिया जाए, इसको नोट कर लीजिएगा, तो हम इसको रब करेंगे, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। ओके, नोट कर लिया होगा। अब इसको हम रब करते हैं। हम multiply minus y to power 4 से 1 अपॉन वाई टू पावर 4 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। देखिए तो we get minus 1 upon y to power 4 से मल्टीप्लाई किसका करेंगे, x cube y dx का, और माइनस ऑलरेडी माइनस यहाँ लगा हुआ है तो plus 1 upon y to power 4 से मल्टीप्लाई करेंगे x cube plus y cube dy is equal to 0। थोड़ा इसको जो है अमेंड कर लेते हैं, ये y एक पावर कट जाएगी तो आएगा minus x cube upon y cube dx plus ये आएगा x cube upon y to power 4 plus 1 upon y dy is equal to 0। फिर कंपेयर करो, कंपेयरिंग विथ किसे कंपेयर करेंगे, m dx plus n dy is equal to 0। तो m की वैल्यू क्या आएगी, minus x cube upon y cube, और n की वैल्यू क्या आएगी, x cube upon y to power 4 plus 1 upon y। अब हम ये मान के चल रहे हैं ये डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जैक्ट हो गई होगी, लेकिन हम मान के चल रहे हैं ना, अब इसको चेक करना पड़ेगा। तो आप क्या करेंगे, m को x no y के रेस्पेक्ट में करेंगे del m upon del y, तो माइनस एक्स क्यूब तो बाहर लिख दिया जाएगा, del upon del y of y power minus 3। इसको जब कैलकुलेट करेंगे तो क्या आएगा आपका, माइनस एक्स क्यूब और y power minus 3 का क्या होगा, minus 3 y power minus 4, तो ये आ जाएगा 3 x cube upon y to power 4। ये del m upon del y आया। फिर n को x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करिए, del n upon del x, इसको जब डिफ्रेंशिएट करेंगे क्या होगा सोचिए, देखो x के रेस्पेक्ट में करोगे तो y तो कांस्टेंट हो जाएगा, तो 1 अपॉन y to power 4 अलग कर दिया, और x cube का डिफ्रेंशिएशन 3x square हो गया, और ये प्योर y है तो इसका जीरो हो जाएगा, तो ये क्या आ जाएगा 3x square upon y to power 4। इन दोनों को देखो जरा, तो आप लिखेंगे as del m upon del y is equal to del n upon del x, so it is exact differential equation. यानी ये डिफरेंशियल इक्वेशन कैसी हो गई, एग्जैक्ट हो गई। तो अब एग्जैक्ट हो गई तो इसका सोल्यूशन कैसे निकलेगा? सोल्यूशन निकालने का तरीका क्या होता है, इसे नोट करें, फिर सोल्यूशन निकालते हैं। चूंकि राइटिंग गंदी है लेकिन अब क्या किया जाए, कंटेंट देखिएगा, राइटिंग भी देखिएगा, साफ साफ लिखने की कोशिश की है। अब देखो इसका सोल्यूशन कैसे निकालते हैं।
I charge you by
solution निकालने का तरीका अभी हम बता चुके हैं आपको, यहां पर से रोकेंगे हम, इसका जो सोल्यूशन निकलेगा इसको रब करते हैं, इसका सोल्यूशन निकालने जा रहे हैं। देखिए सोल्यूशन क्या होता है, integral of m dx taking y as a constant, taking y constant
It is lovely it
plus integral n dy। इसमें क्या करते हैं, leaving the term containing x, किसी भी तरीके से इसमें x होगा उसको लीव कर देंगे, leaving the term, leaving terms containing x,
Capture is the emblem of worldly power, inviting men of the respect.
containing x is equal to a constant. देखो ये जो लिखते हो ना वो यहां लिख सकते हैं आप, यहां पर यहां लिख दीजिए taking y as a constant, इसमें यहां लिख दीजिए चलेगा, ठीक है। हमने ऐसे लिख दिया है इंटीग्रल, m की वैल्यू क्या है, m की वैल्यू ये है minus x cube upon y cube dx, ये dx है, हाँ ठीक है, और प्लस जरा n dy को देखिए, हमने कहा n में से वे टर्म नहीं लेंगे जिसमें किसी तरीके से x होगा, ये x यहां पर आ रहा है इसके साथ, इसको लीव कर देंगे, यहां 1 अपान y हो जाएगा, dy is equal to constant, बस इंटीग्रेट हो गया और ये आपका डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व हो गया, ठीक है। तो ये वन टाइप का डिफरेंशियल इक्वेशन है। तो चूंकि यहां पर y constant है तो -1 अपान y cube बाहर कर दो, इसका हो जाएगा x power 4 upon 4 plus 1 upon y का इंटीग्रल क्या यहाँ होगा, log y to base e is equal to constant. थोड़ा सा लिख दो, minus x power 4 upon 4 y cube plus log y to base e is equal to constant. तो this is the solution of this differential equation, जो एग्जैक्ट नहीं थी इसको एग्जैक्ट किया गया है, ठीक है।